Welcome to Sameer Patel public school, class first Bhasha Bharti Hindi, lesson 16 part 7। Lesson 16 का part 7 हम देखेंगे बच्चों, जिसका पेज नंबर हम देखते हैं, पेज नंबर है 129 से ये शुरू है। ठीक है, तो इसके अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है प्रश्न है हमारे पास कि बिखरे हुए वर्णों और मात्राओं को मिलाकर शब्द बनाएं। तो अब बिखरे हुए वर्णों को मिलाकर शब्द बनाना है, तो इसमें यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये सा सरोते का लिखा है, यहाँ जा जहाज का लिखा है, यहाँ रा रस्सी का लिखा है। ठीक है, और ये एक ऊ की बड़ाव की मात्रा लगी। अब इनको सबको आपको यहाँ पर जो है इसके नीचे यहाँ पर ये यहाँ पर जो है आपको एक साथ एक लाइन में लिखना है इन शब्द को। तो यहाँ पर शब्द अलग अलग है, सब अलग अलग बिखरे हुए हैं। अब एक कैसे लिखेंगे, तो एक के लिए आप ये ध्यान रखें कि यहाँ पर जो है इसके ऊपर जो है सूरज बना हुआ है। देखिए आप यहाँ पर ये सूरज बना हुआ है, ये यहाँ पर, तो ये सूरज लिखना है। अब सूरज के लिए यहाँ पर ये चार शब्द अलग अलग दे रखे हैं, तो इनको आपको एक लाइन में लिखना है। इसी तरह यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर जो है बकरी जो है बनी हुई है, और बकरी जो लिखा हुआ जो तीन शब्द आते हैं बकरी में, तो ये यहाँ पर ये तीनों शब्द भी लिखी और ये मात्रा भी लिखी है, तो इनको भी आपको सही से नीचे एक लाइन में लिखना है। ठीक है, तो सीधा सा कॉन्सेप्ट है कि हमें सबसे पहले पिक्चर देखना है, और ये जो पिक्चर यहाँ पर बनी हुई है, ये जो चित्र देखना है, ये चित्र यहाँ पर बना हुआ है, इस चित्र में मान लीजिए ये सूरज है, तो सूरज यहाँ पर लिखा हुआ है, पर ये अलग-अलग शब्द इन्होंने कर दिए हैं। अब ये सारे शब्द हमें नीचे यहाँ पर ये जो लाइन दे रखी है, इस लाइन के अंदर हमें लिखना है, इसके अंदर। ठीक है, अब सूरज के लिए देखिए पहला शब्द हम क्या लिखेंगे, सा, तो ये यहाँ पर हमने ये सा लिख दिया। ठीक है, अब सूरज में बढ़ाव की मात्रा आएगी ये वाले, तो ये हम यहाँ लिख देंगे। फिर हेर सूरज के लिए रा आएगा, तो रा हम यहाँ लिखेंगे, और सूरज फिर जा यहाँ पर आएगा, तो ये ज यहाँ पर लिखेंगे, तो ये सूरज कंप्लीट होगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर अगला जो है ये यहाँ पर, यहाँ पर जो है ऊपर हम देख रहे हैं चित्र बकरी का दे, दे रखा है। ठीक है, तो जो बकरी का चित्र दे रखा है उसमें हम देखें, देखिए यहाँ पर ये यहाँ पर जो है ये बकरी का चित्र दे रखा है। ठीक है, अब ये जो बकरी का चित्र दे रखा है तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि यहाँ पर भी चार शब्द दिए हुए हैं, है ना, लेकिन इनको अलग-अलग बिखरे हुए हैं। तो यहाँ पर हमें एक शब्द कंप्लीट एक लाइन में लिखना है। तो बकरी लिखने के लिए पहले जो है बा आएगा, तो पहले हम इस शब्द को लेंगे, ये हमने लिया बा। ठीक है, इसके बाद में आएगा क, तो ये हमने क लिया।
री तो पहले फिर रा आएगा, तो ये हमने रा लिखा। अब ये जो मात्रा जो है बड़ी की है, इसको हम बड़ी की यहाँ पर लगाएंगे तो ये बकरी आपका कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो बच्चों ये बुक्स में आप लिख लीजिएगा। ये दो आपको बता दिए हैं, दो यहाँ पर और भी है, यहाँ पर तितली है, है ना, और यहाँ पर कबूतर है। ठीक है, ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये तितली और ये कबूतर, तो इनको भी आपको ये यहाँ पर नीचे लाइन में लिखना है, ये भी यहाँ पर लाइन में लिखना है। ठीक है, तो ये आपको अच्छे से मैंने जो दो बताए उसी तरह। अब ये तितली में आप देख रहे हैं कि पहले आप ये ता लिखेंगे, ठीक है, तितली के लिए ये यहाँ पर ता, ठीक है। अब तितली में कौन सी मात्रा आएगी, तो तितली में तितली लिखने के लिए हम देख रहे हैं कि इसमें कौन सी मात्रा आएगी। ठीक है, तो इसके अंदर हम देख रहे हैं कि तितली लिखने के लिए हमें सबसे पहले पहले ता लिख दिया, दूसरा ता में ये वाली मात्रा लगाएंगे तो ये ती, फिर ता लिखेंगे तो ये ये दूसरे नंबर पे ता की ज़रूरत है तो ये तीत, इसके बाद में ये तीत ली तो फिर ला लिखेंगे तो ये यहाँ पर आपने ला लिखा और इसमें ये बड़ी की मात्रा लगाएंगे तो ये होगा तितली। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर आगे देख रहे हैं, यहाँ पर कबूतर है और ये कबूतर लिखा हुआ पूरा इसके अंदर है, पर ये शब्द और मात्राएं सब अलग-अलग कर दी है। तो यहाँ पर आपको इनको एक साथ लिखना है। तो बच्चों आप अच्छे से इसको यहाँ पर आप अपनी नोटबुक के अंदर आप लिखिए। ओके, इसी तरह अब हम आगे देखते हैं, पेज नंबर 130, 130 पेज आगे देखते हैं इसका नंबर है। इसके अंदर आप देख रहे हैं कि प्रश्न देखकर शब्दों में उचित मात्रा लगाओ। अब लगाओ मतलब ये हो रहा है इसके अंदर, ये देखिए काफ़ी इजी है, कोई ज़्यादा वो नहीं है। इसके अंदर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये चित्र देखना है और चित्र देखकर यहाँ पर ये गमला है तो यहाँ पर गमला लिखा हुआ है, पर एक मात्रा ये यहाँ पर गमला लिखा हुआ, लेकिन एक मात्रा इन्होंने यहाँ पर मिसिंग कर दी है जो हमें सही करना है। तो ये देखिए यह क्या कर रखा है ना, ग म ल है ना, क्या कर रखा है इन्होंने, ग म ल। तो अब इसमें मात्रा कौन सी इन्होंने हटाई है, इसके अंदर जो मात्रा हटाई है इसके अंदर इन्होंने वो आ की मात्रा हटाई है। तो यहाँ पर आप आ की मात्रा लगा देंगे तो ये गमला कंप्लीट होगा। इसी तरह दूसरा चित्र आप देख रहे हैं, ये है यहाँ पर साबुन। अब यहाँ पर साबुन तो लिखा है, साबुन के तीनों अक्षर यहाँ पर लिखे हैं, लेकिन अब इसमें यह हो रहा है कि एक जो है जो मात्रा है वो मात्रा मिसिंग है। अब वो मात्रा जो मिसिंग है वो आपको लगा इसमें लिखना है, ठीक है। तो इसके अंदर हम देख रहे हैं यहाँ पर हम साबुन तो सबसे पहले आ, आ की मात्रा आना चाहिए, आ की नहीं है तो यहाँ पर आ की लगेगी और बा में छोटा ऊ की मात्रा लगेगी, तो ये साबुन कंप्लीट होगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर है ये बकरी का पिक्चर दे रखा है, लेकिन इसमें एक मात्रा कौन सी मिसिंग है, तो इसमें बकरी के अंदर जो है बड़ी ई की मात्रा मिसिंग है। ठीक है, तो ये बड़ी ई की मात्रा अगर आप लगा देंगे तो ये आपका इसमें कंप्लीट होगा। तो बच्चों इसको आपने ऊपर अच्छे से यहाँ पर देखा, आपको हमने बता दिए हैं पिक्चरों में। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो पिक्चर दे रखी है, जो सूरज है, गिलास है और पपीता है, और यहाँ पर ये लिखा हुआ है, लेकिन इसके अंदर जो मात्रा है वो मिसिंग है, तो वो सही मात्रा आपको इसके अंदर आपको लगाना है। पर ऊपर वीडियो में आपको अच्छे से इसमें दिखा दिया है, तो मुझे लगता है कि आप इसको आप अच्छे से मात्रा इसमें लगा लेंगे, है ना। तो आप ऊपर वीडियो के हिसाब से अपनी बुक में मात्रा लगा लीजिए जो मैंने बताई, और इसमें आप खुद सोचिए और इस मात्रा को कंप्लीट कीजिए। ठीक है, इसी तरह हम आगे देखते हैं। आगे यहाँ पर आप देखेंगे बच्चों कि यहाँ पर हमें ये चित्र दे रखे हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर घर का चित्र दे रखा है। ठीक है, ये यहाँ पर घर का चित्र है, यहाँ पर फ्रूट है, पपीता है और ऐनक है। तो यहाँ पर और यहाँ पर ये डॉट डॉट ये खाली स्थान है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये पिक्चर घर दे रखा है तो यहाँ पर हमें घर लिखना है। ठीक है, यहाँ पर ये दे रखे हैं, फल दे रखा है, तो यहाँ पर फल लिखना है। ठीक है, और इसको पढ़ना भी है, वाक्य को पूरा करना है। घर चल, अब यहाँ पर चख, चख मतलब क्या चखना, फ्रूट, तो ये फल चख। इसी तरह यहाँ पर क्या है, पपीता, और यहाँ क्या लिखा है देखिए, बाजार से ला, तो क्या ला, यहाँ पर बना हुआ पपीता, तो यहाँ पर हम लिखेंगे पपीता। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर ये ऐनक बना हुआ, यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, पहन, तो यहाँ पर लिखेंगे हम ऐनक। अब ये ऐनक लिख देंगे, ऐनक पहन, तो ये आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब हम आगे चलते हैं। आगे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर प्राणियों को उनके निवास स्थान तक पहुँचाओ। ठीक है, तो अब इसके अंदर ये लग रहा है कि अब इनका जो ये कहाँ रहते हैं, इनके घर, जैसे पहला आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर मछली है, दूसरे में कबूतर है और तीसरे में मधुमक्खी है, और ये चौथा जो पिक्चर है वो चूहे का है। ठीक है, तो अब हमें इनको इनके निवास स्थान मतलब ये कहाँ रहते हैं, तो मछली तो आपको सबको पता है, पोएम भी आपने पढ़ी है, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, तो वो कहाँ रहती है बच्चों,
पानी के अंदर।
पानी के अंदर। तो यहाँ जो पिक्चर दे रखी है ये आपको देखना है कि इसमें पानी कहाँ पर है इन चारों पिक्चरों में। तो पानी आप देख रहे हैं कि इस पिक्चर में सबसे ये लास्ट में पानी है, तो इसको हम इससे मिला देंगे, ये ये इसके निवास स्थान पर। दूसरा हम देख रहे हैं बच्चों यहाँ पर जो है ये कबूतर है। अब कबूतर का निवास स्थान होता है वो पेड़ों पर दिखती है हमको, तो ये हम इससे मिला देंगे। ठीक है, इसके बाद ये ये है मधुमक्खी। तो मधुमक्खी का मधुमक्खी कहाँ पर रहती है, तो वो छत्ते में पाई जाती है, तो यहाँ पर ये छत्ता बना हुआ है, ये हम इसके अंदर मिला देंगे। और चूहा तो आपको सबको पता है, ये आप अच्छे से मिल लेंगे। ये यहाँ पर बिल बना हुआ है, इसको हम यहाँ मिला देंगे, ये कंप्लीट आपका हो गया। ठीक है बच्चों, तो आप बुक में इसके अंदर आप देख के अच्छे से आप इनका मिलान इस तरह से कर लीजिएगा। ठीक है, इसी तरह हम और आगे चलते हैं। इसका हम इस तरह एरो भी लगा सकते हैं, ये एरो इस टाइप से, ये इनके निवास स्थान। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं। आगे यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर भी चार पिक्चर दे रखी है। ये देखिए, ये ओखली, ऐनक, औरत और एक। अब यहाँ ओखली है और ये पिक्चर देख के हमें सही शब्द का चुनाव करना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ जो है ये खालिस्तान दे रखा है और दो शब्द दे रखे हैं। यहाँ दे रखा है खली, खली, तो एक शब्द मिसिंग है। अब एक शब्द इसका मिसिंग कौन सा है, तो मिसिंग शब्द यहाँ पर सिर्फ खली दे रखा है। अब खली मतलब एक शब्द मिसिंग कौन सा है, तो हम ये पिक्चर देख के वेरीफाई करते हैं। तो ये पिक्चर में ओखली बना हुआ है। अब पिक्चर में यदि ओखली बना हुआ है तो और यहाँ पर खली, तो सिर्फ ओ मिसिंग है। और इसी के साथ आपको यहाँ पर आगे ये दो शब्द दे रखेंगे। देखिए इसमें आपको वेरीफाई करना है कि कौन सा शब्द हमें लिखना है, तो इसमें से आपको जो सही शब्द है वो लिखना है। तो सही शब्द कौन सा है इसके अंदर, ये वाला है ओखली, तो ये यहाँ पर ओ ओखली का हम लिख देंगे, तो ये आपका कंप्लीट हो गया। इसी तरह यहाँ पर एनक है और यहाँ सिर्फ नक लिख रखा है। अब एक शब्द मिसिंग है, तो यहाँ पर आगे भी आप देखिए दो शब्द लिखे है, इसके अंदर आपको सही शब्द का चयन करना है। तो ये जो पहला शब्द है एनक, वो यहाँ पर लिखेंगे तो आपका कंप्लीट होगा। ठीक है, तो इस तरह आप आराम से एनक लिख लेंगे तो ये कंप्लीट होगा। ठीक है, इसी तरह यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है औरत का लिखा हुआ, औरत जो है इसमें चित्र में है और यहाँ पर दो शब्द दे रखे हैं, ओ औरत का ओ ओखली का, तो सही कौन सा है, ये ओ औरत का, वो यहाँ पर आपको लिखना है, तो ये कंप्लीट होगा। इसी तरह यहाँ इस पिक्चर में आप देख रहे हैं यहाँ पर एक बना हुआ है, ठीक है, एक, तो एक और यहाँ का कमल का लिखा हुआ एक शब्द मिसिंग है, तो यहाँ ए एडी का भी है, ए एनक का भी है, तो आपको यहाँ पर ए एडी का लिखना है, तो ये भी आपका कंप्लीट होगा।
ठीक है बच्चों, और अब ये यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये पेज नंबर 132 की ओर हम चलते हैं। तो 132 पेज में यहाँ पर भी इसको काफ़ी इजी है और बहुत ज़्यादा नहीं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो जो है घड़ी नुमा ये बने हुए हैं और इसके आसपास शब्द बने हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आसपास ऐसे शब्द बने हुए हैं और ये जो बीच बीच में सेंटर में क्या ज्ञानी का लिखा हुआ। अब हमें इसमें देखना क्या है, ये जो ज्ञानी है और इधर ये आसपास ज्ञानी कहाँ कहाँ है, उससे इनका मिलान करना है। एग्जाम्पल हम देखते हैं कि ये ज्ञानी है तो ये देखिए ये ज्ञानी यहाँ पर है तो ये इससे मिलान करेंगे। और ज्ञानी कहाँ, ये षटकोण है, ये नहीं, ये ज्ञानी यहाँ पर है, ये इसको मिलान करेंगे। ये पा है, ये नहीं, ये त्रिशूल है, ये सलगम है, ये ज्ञानी है तो इसको हम यहाँ मिलाएंगे। ये गमला है तो इसको नहीं, तो ये तीन जगह पर हमने इस तरह से इसको मिला दिया। ठीक है, तो इसी तरह यहाँ पर आगे दे रखा है, ये छा छतरी का है। अब छा छतरी का यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सलगम, तो जहाँ जहाँ भी छतरी है वो छा छतरी का है, वहाँ पर आपको इसको मिलाना है। देखिए यहाँ पर छा छतरी का है तो इसको हमने यहाँ मिला दिया। ये त्रिशूल है तो इसको नहीं, ये षटकोण है, खरगोश है या यति का, ये यहाँ पर छह छतरिया है तो इसको हमने यहाँ पर मिला दिया। तो इस तरह से आप अपनी बुक्स के अंदर इसे कंप्लीट कीजिएगा। ठीक है, इसके बाद हम आगे देखते हैं। आगे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये है त्रिशूल और इस त्रिशूल में यहाँ पर आपको ये शब्द देखना है, जहाँ जहाँ भी त्रिशूल हो उसको जब ऊप, अभी ऊपर जो इसमें हमने आपको बताया इसी तरह इसमें भी मिलान करना है। और यहाँ पर है शलगम का। अब शलगम यहाँ पर देखिए, ये षटकोण है, ये ज्ञानी है, त्रिशूल है, जहाँ जहाँ भी शलगम हो वहाँ पर हमें अभी इसी तरह सेम जो ऊपर इसके ऊपर यहाँ पर जो है पिक्चर थी, ये इन दोनों को हमने आपको मिलाते हुए अच्छे से बताया था। इसी तरह आपको इनको भी यहाँ से शलगम को आपको अच्छे से मिलाना है। जैसे शलगम है और ये शलगम है, ये मिला दिया अब, और जो भी शलगम है इस तरह उसमें मिल मिलाएंगे अपन। ठीक है, एक यहाँ पर है, ये दो हमने इसमें भी मिला दिए, तीसरा इसमें और कहाँ है वो आपको ढूंढना है और उसको पेंसिल से प्रॉपर करना है। दो आप वीडियो भी देख कर कर लीजिए, बाकी आप इसको शलगम का शब्द को ढूंढकर कंप्लीट कीजिएगा। ठीक है, तो ये पार्ट जो है part 7 हमारा बच्चों कंप्लीट हुआ। तो ओके, सी यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी बढ़ेगा इंडिया।